दाधाजी मैं आपको बचाने आ रहा हूँ आ रहा हूँ दाधाजी मैं आ रहा हूँ बिट्टु इस गर के अंदर मत जाना इस घर में चुडेल रहती है डायन भूतनी नहीं मैं अपने दाधाजी को कुछ होने नहीं दूगा कुछ देर पहले मैं बिट्टू यमला पगला दिवाना अरे चुपो जा बेटा सुधरजा सुधरजा वरना बड़ा होकर यमला पगला आवारा ही बनेगा सब कुछ मिल रहा है ना इसलिए ये सब हरकते कर रहा है बेटा परेसानी हमने अपने जमाने में देखी है ना धंग से खाना मिलता था ना धंग से कपड़े मिलते थे तुम्हैं सब कुछ मिल रहा है इसलिए ये सब हरकते कर रहा है बेटा ऐसा ही रहा, तो बड़े होकर अनपड़ भिखारी बनेगा बाकि तुझे कुछ करना है नहीं बिट्टू को सब मिल रहा है इसलिए वो अनपड भिकारी बनेगा तुझे कुछ नहीं मिला ना कपड़े ढंग से मिले ना खाना ढंग से मिला तू बन गया कलेक्टर इंजीनियर डोक्टर अरे पिताजी मेरा मतलब ये नहीं था मैं तो समझा रहा था उसको बेरोजगार पिताजी बेरोजगार बोल कर बेजज़ती तो मत करो तुझे पाल पोसकर इतना बड़ा किया आज अपने बच्चु से बोल रहा है मेरे बापने मुझे कुछ नहीं दिया ढंक से कपड़े नहीं दिये ढंक से खाना नहीं दिया कुछ नहीं किया मैंने ऐसे ही बाल सफेद कर दिये कुछ नहीं किया कुछ नहीं किया बेटा ऐसे ही बूड़ा हो गया मैं अरे पिताजी मेरा मतलब ये नहीं था आप बे मतलब गुस्सा कर रहे हो सब पता है, सब पता है बेटा, सब पता है मैं पागल नहीं हूँ, मैं तेरा बाप हूँ बाप मैं जा रहा हूँ इस घर से आज के बाद मैं इस घर में कभी नहीं आऊँगा मेरी अंतिमबार सकल देख ले पोते, तू भी मेरी सकल देख ले बहू, तू भी देख ले देख लिया, मैं जा रहा हूँ मेरा कोई नहीं है, मैं जा रहा हूँ मैं अब कभी वापस नहीं आऊँगा मैं जा रहा हूँ अरे पिता जी कहां जा रहे हो अरे पिताजी अरे मत जाओ मत जाओ अरे पिताजी मत जाओ कर दिया नाराज सशुड जी को अरे भाई साहब अंकल जी को क्या हुआ बाहर मुझे पूछ रहे थे ऐसी जगह बताओ जहां से कभी कोई वापस नहीं आता है मैंने कहा पीछे मोहले में एक भूतिया घर है, जहां चुडेल रहती है, जो भी उस घर में जाता है, वो चुडेल उसको खा जाती है, तो वो उस घर में चले गए है, ऐसा क्या हुआ अंकल जी को, जल्दी जाओ, अंकल जी को बचा लो, वो चुडेल उनको खा जाएगी, मैं ने बताना था बता दिया, बाखी आपकी मड़ जी, मेरे दादा जी, मैं आपको बचाने आ रहा हूँ, मेरे दादा जी, अरे बिट्टू, तू उस घर में मत जाना, वहाँ चुडेल रहती है, अरे बिट्टू, बिट्टू के पापा, मेरे बिट्टू को और ससुर जी को दादा जी, मैं आपको बचाने आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, दादा जी, मैं आ रहा हूँ, बिट्टू, इस घर के अंदर मत जाना, इस घर में चुडेल रहती है, डायन, भूतनी, नहीं, मैं अपने दादा जी को कुछ होने नहीं दूँगा, बिट्टू के पापा, बिट भी चुडेल सोई है, चल चल, बाहर चल, दादा जी, दादा जी कहां हो? रहा हाँ, बिट्नो भाग, चुडेल उठ गई, भाग, चल चल, चल, भाग, भाग, याहाँ, नहीं, भाग, जो इस घर में एक बार आ जाता है, उसका भागना मुश्किल ही नहीं, क्योंकि मैं चुडेल उसको खा जाती हूँ मार डालती हूँ बिटु के पापा मुझे डर लग रहा है ये चुडेल हमको खा जाएगी मुझे इतना डर लग रहा है मैं डर की वजह से काप रही हूँ देखो कितना काप रही हूँ मैं अरे चुडेल ये बता मेरे दादा जी कहा है कहा है मेरे दादा जी कौन दादा जी किसके दादा जी मेरे दादा जी यही आये थे इसी घर में मेरे दादा जी कहा है कहा है मेरे दादा जी जो इस घर में आता है मैं उसको खा जाती हूँ अब मुझे क्या पता, कौन किसका दादा है, किसका नाना है, मेरे लिए तो सब मेरे भोजन है, तू मेरे दादा जी को खा गई, खा गई, मेरे दादा जी को मार दिया तूने, तूने मेरे दादा जी को मार दिया, हाँ, खा गई, बोल क्या करेगा, अब मैं तुझे भी खा ज तुम सब को मार दूंगी इधर आ इधर आ बिट्टू पागल हो गया है क्या भागने की बजाए चुडेल को अपने पास बुला रहा है चल चल भाग यहां से चुडेल इधर आ लगता है मरने की जल्दी है यह ले आ गई तुने एक चुडेल को थपड मारा तुने एक भूतनी को थपड मारा मैं तुछे खा जाओंगी तुने एक चुडेल को फिर थपड मारा तुने एक भूतनी को दो दो बार थपड मारा हा मारा तुछे खा जाओंगी जब तुझे दो थपड से इतना बुरा लग रहा है तो सोच, तुने मेरे दादा जी को मारा, उनको खा गई तो मुझे कैसा लग रहा होगा पापा, चलो, घर चलो मैं किसी को जानी नहीं दूँगी मैं खा जाऊंगी चुप, बिलकुल चुप मुझे दो थपड मार कर चले गए मैं चुडेल, भूतनी कुछ नहीं कर पाई कितनी याद आ रही है मुझे दादा जी की मेरे ससुर जी, कितने अच्छे लग रहे थे यहाँ पर बैठे थे सब बिट्टू की वज़ाय से हुआ अरे क्या हो गया दादा जी, बिट्टू के पापा, भूत, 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 भूत अरे चुपो जा, अपने बाप को भूत कह रहा है इसी दिन के लिए पैदा किया तुझे पिता जी, आप तो चुडेल के घर गए थे हमने सोचा आपको चुडेल खा गई अरे चुपो जा, फाल तुबाते कर रहा है मैं बाहर गया था, लेकिन वापस घर आ गया घर में देखा कोई है नहीं तो फिर मैं अराम से सो गया कहां चले गए थे तुम लोग मेरा दादा जी मेरा दादा जी मैने सोचा आप चले गए हो मैंने सोचा आपको चुडेल खा गई है मेरा दादा जी मेरे पोते मेरा दादा जी मेरे पोते मेरा दादा जी मेरे पोते